चलो टॉपिक डालेंगे छत्तीसगढ़ में पंचायती राज। कौन सा राज? पंचायती राज। अगर ADO का एग्जाम होता है तो ये कंफर्म नहीं है कि 30 क्वेश्चन यहाँ से आएंगे कि 15 क्वेश्चन आएंगे, जैसा भी है, लेकिन ये टॉपिक ऐसा टॉपिक है जो आपके CGPSC में भी काम आएगा, व्यापम में भी काम आएगा और छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं उन सब में काम आना ही आना है। ठीक है, तो इसको हम लोग ओवरऑल हर एग्जाम के पर्पज से पढ़ते हैं। ठीक है, मेनली फोकस तो ADO को लेकर ही रहेगा क्योंकि वहां से 30 क्वेश्चन आएगा और बहुत डिटेल जानेंगे, जहां से हो सके क्वेश्चन आपसे छूटना नहीं चाहिए। अब यहाँ से क्वेश्चन कूट वाले ज्यादा आते हैं। कहाँ से आते हैं क्वेश्चन? पंचायती राज में कूट वाले क्वेश्चन आते हैं। ऐसा जैसे कि यूपीएससी के एग्जाम दे रहे हैं, कूट वाले क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं ना, इनमें से कौन सा सत्य है कौन सा सत्य है। अब पढ़ो तो लगता है सब सत्य है। ठीक है, तो पंचायती राज के बारे में बात करें, पहले तो ये समझिए कि ये है क्या चीज, इसकी अवधारणा कैसे आई, ये कब से लागू हुआ, क्या कैसे, बस स्टोरी में समझाऊंगा, उसको समझना है। पंचायती राज मतलब होता है पंचों का राज। किसका राज? पंचों का। किसका राज? पंचों का। अब पंचायत सिस्टम में सबसे छोटी इकाई जो होती है वो पंच की होती है। किसकी होती है? पंच। अब गांव में मुखिया वर्तमान में भले सरपंच है, कौन है? सरपंच, लेकिन हम पंच और सरपंच दोनों को प्रत्यक्ष रूप से क्या करते हैं? चुनते हैं। क्या है जी? चुनते हैं। ये वर्तमान की बात है। अब ये बताते हैं पास्ट के बारे में। किसके बारे में? पास्ट। पास्ट में हम देखते हैं तो देखते हैं वैदिक काल में। वैदिक काल में क्या ये चीजें थी कि नहीं थी? उस समय पंचायती राज नहीं था। वैदिक काल में हम देखते हैं स्थानीय स्वशासन। क्या था आपका? स्थानीय स्वशासन। मतलब ये है कि स्थानीय स्तर में जो भी काम काज हो रहा है उसमें स्थानीय लोगों की भागीदारी होनी चाहिए। मतलब अगर प्रशासन की सबसे छोटी इकाई गांव तक जा रही है और उस गांव में कुछ हो रहा है, ठीक है, तो उसमें सहयोग सभी का होना चाहिए, पूरे गांव वासियों का सहयोग होना चाहिए। और उसका एक मुखिया हुआ करता था। अब धीरे धीरे अलग अलग काल में उस गांव के मुखिया को अलग अलग नाम से जाना गया।
जैसे हम देखते हैं वैदिक काल में गांव के मुखिया को ग्रामणी कहते थे। क्या बोलते थे बोलो? ग्रामणी। बौद्ध काल में ग्राम योजक कहते थे, मुगल काल में मुकदम कहते थे, कलचुरी वंश में गौटिया कहते थे। सुने नहीं सुने हो गौटिया? ये मराठा काल में भी गौटिया चलता रहा। अभी वर्तमान में हम लोग क्या बोल रहे हैं? सरपंच बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? सरपंच। लेकिन आज भी हम लोग गौटिया वर्ड हम लोग यूज करते हैं एज हमारे लोकल लैंग्वेज में कि वो गांव का गौटिया है भैया, बहुत अमीर आदमी है, उसके पास 20 एकड़ खेत है, ऐसा बोल देते हैं ना। तो ये चीज आपको समझना है कि स्थानीय स्वशासन ही बाद में किसकी अवधारणा लेकर आया? पंचायती राज का। स्थानीय शासन अगर गांव में है तो पंचायती राज, स्थानीय शासन अगर शहर में है तो क्या कहलाएगा वो? नगरीय निकाय। कौन सा निकाय है? नगरीय निकाय। अब सवाल ये उठता है सर, क्या ये पंचायती राज स्टार्टिंग से है, भारत की आजादी से है, भारत देश जब आजाद हुआ था 1947 में तब से है, जब संविधान लागू हुआ था तब से है, कि क्या कहानी है इसकी? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। पंचायती राज शुरू से लागू नहीं है। गांधी साहब बोलते थे कि होना चाहिए, इनको स्टार्टिंग से ही संवैधानिक दर्जा देना चाहिए। पंचायती राज को 1949 में ही संवैधानिक दर्जा मिल जाता, ठीक है, लेकिन नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि भीमराव अंबेडकर ने बोला कि इसको संवैधानिक दर्जा अभी देना उचित नहीं है। अब क्यों नहीं है? क्योंकि उस समय के लोग इतने पढ़े लिखे नहीं थे कि गांव स्तर में इसको अगर चलाया जाता तो ये अच्छे से चल पाता। फिर वही साहूकारिता, फिर वही जमींदारी प्रथा, फिर उसके नीचे काम। अभी भारत देश अभी आजाद हुआ है, गुलामी से आजाद हुआ है। गुलामी तो उनके मन में है, हमारे तो तन बदन में है गुलामी, इसे तो नौकर बनना चाहते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात कर रहे हैं फ्यूचर के बारे में कि साहब भीमराव अंबेडकर साहब की बात को सबको स्वीकार कर लिए और इसको किनारे रख दिया गया, इसको संवैधानिक दर्जा नहीं दिया गया। और अनुच्छेद 40 में कुछ पंचायती राज के प्रावधान रख दिए गए। याद रखना, कौन से 40? अनुच्छेद 40 में पंचायती राज का प्रावधान रख दिया गया, लेकिन उससे संवैधानिक दर्जा नहीं दिया गया। अब इनको संवैधानिक दर्जा देने के चक्कर में अभी बहुत समय लगने हैं, बहुत सारी समितियों का गठन करना है, बहुत सारी समितियां सफल होंगे, उनको चेक करने के लिए फिर समिति गठन करेंगे कि भैया यह सफल क्यों हुआ, फिर उसको लागू करेंगे, वो असफल होगा, फिर उसको चेक करने के लिए नया समिति गठन। ऐसे करते करते हम लोग 1993 तक ऐसे ही पढ़ने वाले हैं। समझ में आ रहा नहीं आ रहा है? 1993 तक हम लोग ऐसे ही पढ़ने वाले हैं। बताइए क्या चाहिए ADO का? आइए बैठिए।
चलिए, खांस रहे हैं, कहाँ से थे, कहाँ से कहाँ चलो आगे बताओ, कहाँ थे बताइए। अरे क्या बता रहा था?
पंचायती राज
हाँ, तो पंचायती राज में कहाँ तक मैं बताया था आपको? समितियां, ठीक है। तो हम बात करेंगे 1852 से सामुदायिक विकास कार्यक्रम, उसके बाद वो असफल होता है तो बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, एल.एन. सिंह समिति, अलग अलग समितियों का निर्माण होता है, सब असफल हो जाते हैं। बाद में फाइनली जब panchayati raj को एक संवैधानिक दर्जा दिया जाता है तब जाकर उसको संविधान में संशोधन के तहत रखा जाता है, तब जाकर ये पूरे भारत देश में क्या होता है आपका लागू होता है। अब समस्या ये रहा पहले जमाने में अब के जमाने में क्या कैसा है। तो पहले जमाने में जो व्यवस्था चलती आ रही थी उसकी कोई रूपरेखा नहीं थी, मतलब एक हायरार्की होता ना, सरकार, केंद्र सरकार तो भेज तो रहा है गांव के विकास के लिए पैसा, लेकिन वो पैसा गांव तक पहुंच ही नहीं पाता था, वो जिला में खत्म हो जाता था। इसीलिए इस व्यवस्था की शुरू की गई कि जो पैसा केंद्र के द्वारा भेजा जा रहा है वो गांव तक पहुंच सके, इसलिए किसकी शुरुआत की गई? panchayati raj. किसकी? पंचायत। और इसकी शुरू में बता चुका हूं कि इसकी परिभाषा क्या है, पंचों का राज। किसका राज? पंचों का राज। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है? अब देखिए, इसमें मुख्य अवधारणा दिया गया है उन छोटे से छोटे समूह का विकास करना जहां व्यक्ति विशेष लोग निवास करते हों, चाहे वो चार घर के लोग हों चाहे एक घर का लोग हो, मतलब वो हर एक आदमी तक उसकी सुविधा पहुंचनी चाहिए, ठीक है। इसीलिए इसकी व्यवस्था में निर्माण, इसके निर्माण में हम लोग देखते हैं वोटर की संख्या, किसी संख्या, वोटर की संख्या। अगर कोई गांव में जहां जनसंख्या 100 है, 50 है, कुछ भी हो, ठीक है, वो अपने आप में गांव कहलाएगा, उसकी कोई वो उसमें कुछ क्या किसी प्रकार का उसको मतलब अलग श्रेणी में रखने की आवश्यकता नहीं कि इसकी जनसंख्या कम है तो ये गांव नहीं कहलाएगा। 10 लोग भी रहेंगे तो भी क्या कहलाएगा, वो गांव कहलाएगा। लेकिन अगर वहां गांव की संख्या, गांव में वोटरों की संख्या 1000 हो गई, 1000 जैसी वोटर की संख्या होगी तो कहलाएगा आपका ग्राम पंचायत। क्या कहलाएगा? अब यहाँ पास लिखित रूप से बताया गया है कि किसी भी ग्राम पंचायत में वोटर की संख्या 1000 होनी चाहिए, किसी जनपद पंचायत में वोटर की संख्या 5000 होनी चाहिए, किसी जिला पंचायत में वोटर की संख्या कितनी होनी चाहिए, 50,000 होनी चाहिए। तो ये सब चीजें आपको जानना है। कौन से राज्य में panchayati raj, कौन से राज्य में जी panchayati raj. तो ये आपने एक अवधारणा सुन लिया कि किस तरीके से भारत देश जब आजाद हुआ था तो panchayati raj को संवैधानिक दर्जा नहीं दिया गया था, क्योंकि वो इंसान उस समय इतने मेच्योर या पढ़े लिखे नहीं थे कि panchayati raj को समझ सकते हैं और चुनाव में भाग ले सकते हैं। अब आपके इंसान के पास सोचो यार, खाने के लिए कुछ है नहीं, और कल वोटिंग होनी है, जाओगे वोट डालने के लिए? नहीं जाओगे, ठीक है। धर्म के बारे में कोई जानता है नहीं, जात पात के बारे में कोई जानता है नहीं, तो बड़ा समस्या हुआ रहा था। तो इसमें बहुत सारी चेंजेस करने पड़े हैं, ठीक है। तो पहला तो अनुच्छेद आपको जानना है। पहले कौन से अनुच्छेद में, 40 में इसकी पहली सी भूमिका लिखी गई है, अनुच्छेद 40 में इसकी महत्वपूर्ण उल्लेख किए गए हैं। और फिर हम बात करेंगे 1993 के आसपास जब संविधान संशोधन होता है, 73वां और 74वां संविधान संशोधन, तो उस समय क्या क्या चेंजेस किए गए, कितने उपखंड जोड़े गए और 15 उपखंड कौन कौन से थे, उनकी खासियत क्या है, इनके बारे में चर्चा करेंगे, डिटेल जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम लोग पंचायती राज की इतिहास को लेकर। किसको लेकर? इतिहास कि किस तरीके से अंग्रेजों ने, देखो सब के सब अंग्रेज इतने भी वो नहीं थे ना, खूंखार नहीं थे कि क्या कहते हैं कुछ किए ही नहीं, अंग्रेजों ने भी कुछ किया, ठीक है। इसीलिए किसी किसी अंग्रेजों को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा गया है, पंचायती राज का जनक कहा गया है। तो हम उसके बारे में बात करेंगे, जैसे लॉर्ड मेयो के बारे में बात करेंगे, लॉर्ड रिपन के बारे में बात करेंगे, इन्होंने क्या क्या भूमिका निभाई थी इस पंचायती राज के आगे बढ़ने में, उसको देखते हैं। तो शुरुआत करते हैं पंचायती राज का। तो लिखना स्टार्ट करेंगे, लिखेंगे भारत में प्राचीन काल से ही, भारत में प्राचीन काल से ही स्थानीय स्वशासन का परंपरा रहा है, स्थानीय स्वशासन का परंपरा रहा है। अब यहाँ पास एक वर्ड आपके सामने आ रहा है, स्थानीय स्वशासन। इसका मतलब है स्थानीय स्तर के शासन में जनता को भागीदारी बनाकर शासन करना। स्थानीय स्तर के शासन में जनता को भागीदारी बनाकर क्या करना भैया? शासन करना।
क्लियर है? अब स्थानीय स्तर को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है वर्तमान में, ये बात अलग है कि हम इसको थोड़ा देर में पढ़ेंगे। एक है आपका ग्रामीण स्थानीय स्वशासन, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन, और एक है आपका शहरी स्थानीय स्वशासन। इसी ग्रामीण स्थानीय स्वशासन को फिर से तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका ग्राम पंचायत, दूसरा है जी जनपद पंचायत, और तीसरा है आपका जिला पंचायत। यहां हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं कौन सा पंचायत, नगर पंचायत। फिर बात करेंगे कौन सी पालिका, नगर पालिका। फिर हम लोग बात करेंगे कौन सा निकाय, कौन सा निगम, नगर निगम। ठीक, अब इनको बोला गया है panchayati raj. इसको क्या बोला गया है बोलो, panchayati raj. और इसको बोला गया है नगरीय निकाय। कौन सा निकाय जी, नगरीय निकाय। अब यहां से हम लोग क्वेश्चन बनाते हैं कि किसी भी नगरीय निकाय या किसी भी panchayati raj की स्थापना संरचना कैसी होती है। तो मैं बता चुका हूं, मिनिमम वोटर की संख्या होनी चाहिए 1000 होगा किसमें आपका, ग्राम पंचायत में। जनपद पंचायत में कितना होगा आपका, 5000। जिला पंचायत में कितना होगा, 50,000। अगर किसी क्षेत्र विशेष से 50,000 वोटर हैं, मतलब वो क्या कहलाएगा आपका, जिला पंचायत। क्या कहलाएगा, जिला पंचायत। इधर देखिए जरा 2 मिनट, यही क्वेश्चन पूछा गया है। किसी क्षेत्र विशेष में 5000 से 20,000 तक की वोटर की संख्या है, मतलब क्या कहलाएगा आपका, नगर पंचायत। कौन सा, नगर पंचायत। किसी क्षेत्र विशेष में 20,000 से 1 लाख वोटर की संख्या है, मतलब किसमें आएगा आपका, नगर पालिका। किसमें आएगा जी, नगर पालिका। किसी क्षेत्र विशेष में 1 लाख से अधिक वोटर की संख्या अगर है तो वो कहलाएगा नगर निगम। किसमें कहलाएगा वो, नगर निगम। इतना नोट कर लेंगे।
तो यह है स्थानीय स्वशासन, उसके प्रारूप। चलिए ये हो गया आपका एक अवधारणा। हमने panchayati raj के बारे में बात किया। panchayati raj अभी वर्तमान में आया है, पहले इसको स्थानीय स्वशासन के नाम से जानते थे। अब मैंने बताया कि भारत देश में वैदिक काल से भी स्थानीय स्वशासन की परंपरा चली आ रही है। तो इसको प्रूव कैसे करेंगे भैया? गांव का प्रशासन की सबसे छोटी इकाई क्या होगी? गांव होगी। और गांव का मुखिया उस समय क्या था, इसको जानना है। ठीक है, तो एक तरफ मैंने लिख दिया हूं काल के बारे में और एक तरफ लिख दिया हूं गांव का मुखिया। गांव का क्या जी? मुखिया। मतलब उस समय गांव के मुखिया को हम लोग किस नाम से जानते थे? तो याद रखिएगा वैदिक काल। पहला कौन सा काल? वैदिक काल। वैदिक काल के बाद हम लोग क्या जानेंगे? बौद्ध काल। बौद्ध काल के बाद हम लोग जानेंगे मौर्य काल। मौर्य काल के बाद हम लोग जानेंगे मुगल काल। मुगल काल के बाद हम लोग बात करेंगे कलचुरी वंश। कलचुरी वंश क्यों? क्योंकि छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक समय तक किसने शासन किया? कलचुरी वंश। फिर हम बात करेंगे वर्तमान के बारे में। वैदिक काल, बौद्ध काल, मौर्य काल और आपका कलचुरी, फिर वर्तमान। <coughs> देखिए वैदिक काल में <coughs> ग्राम के मुखिया को ग्रामणी कहते थे। क्या बोलते थे बोलिए? ग्रामणी, ग्रामीणी। क्या बोलते थे जी? ग्रामीणी। ठीक, किसी किसी बुक में इसको ग्रामीणी लिखा है, दोनों सही है। बुद्ध काल में इसको हम देखते हैं ग्राम योजक के नाम से जाना गया। कौन से नाम से जाना गया बोलो? ग्राम योजक के नाम से जाना गया। मौर्य काल में आपको रखना है ग्रामिक। क्या बोला गया? ग्रामिक बोला गया गांव के मुखिया को। मुगल काल में मां से मुगल काल, मां से मुकदम, मुकदम बोला गया। कलचुरी वंश में सबसे फेमस क्वेश्चन यहाँ से पूछता है, कलचुरी और मराठा काल में गांव के मुखिया क्या बोलते हैं? क्या बोलेंगे आपको? गौटिया बोलेंगे। और वर्तमान में हम लोग चुनकर बनाते हैं क्या आपका? सरपंच। क्या बनाते हैं भैया? सरपंच। सवाल ये उठता है कि सर प्राचीन काल से वर्तमान काल में अंतर क्या है? नाम बस बदले हैं और क्या? हाँ, ऐसा कुछ नहीं, नाम ही नहीं बदले हैं भैया, चुनाव का तरीका बदला है।
पहले ग्राम योजक का बेटा ग्राम योजक कहलाता था, ग्रामीण का बेटा ग्रामीण बनता था, लेकिन अभी वर्तमान में सरपंच का बेटा सरपंच बनता है क्या? जरूरी है क्या? ठीक, चुना जाता है और ये बदलता रहता है। पहले ये वंशानुगत हुआ करते थे, आज ये वंशानुगत नहीं है। यह गांव के लोग मिलकर उसको चुनाव करते थे। पहले भी चुनाव होता था, लेकिन इस तरीके से नहीं होता था जैसे वर्तमान में हो रहा है। आज हम लोग प्रत्यक्ष रूप से चुनते हैं, वोटिंग करते हैं। क्या करते हैं? वोटिंग। और यही एक अलग रणनीति देखने को मिलती है panchayati raj में, नगरीय निकाय में। वरना हर पैसे वाला इंसान क्या बन जाता जी? गांव का मुखिया बन जाता। अमीरी की, गांव में अमीरी की कमी थोड़े है जी। अब इस चीज से अंदाजा लगा लीजिए कि एक सरपंच के चुनाव में कम से कम 30 से 40 लाख खर्च करता है सरपंच। 30 से 40 लाख सरपंच खर्च करता है केवल सरपंची चुनाव में। कितना अमीरी, ज्यादा अमीर थोड़े है। ठीक है, तो ये है कालखंड। ये क्या है आपका? कालखंड। लिख लिए, लिख लिए जी। चलिए इसके बाद लिखना हिस्ट्री ऑफ panchayati raj. ये तो लिख, इसी के आगे लिखना हिस्ट्री ऑफ panchayati raj हो गया, ये हिस्ट्री ऑफ panchayati raj ही चल रहा है। अब देखते हैं अंग्रेजों के कार्यकाल में panchayati raj. लिखो, अंग्रेजों के कार्यकाल में स्थानीय स्वशासन या आजादी से पहले, ऐसा लिख सकते हो, अंग्रेजों के कार्यकाल में स्थानीय स्वशासन। एक आध अच्छा फोटो आ जा रहा है मुर्दा, फोटो भी खिंचवा रहे हैं तो ऐसा जैसे किसी को मारने के लिए देख रहे हैं। नेट नहीं चल रहा है क्या अच्छे से? इसका फोटो इतना बफरिंग कर रहा लगता है। अरे कहाँ गया, कहाँ गया भैया? क्रॉप हो गया। इसका फोटो काहे मैं ला रहा हूँ, उसको कौन सा देख के पहचान जाओगे कि वही मैं हूँ। चलो, एक व्यक्ति विशेष है जिसका नाम है लॉर्ड मेयो।
कौन सा मेयो? मेयो। इसकी पहली खासियत है, भारतीय इतिहास से क्वेश्चन पूछेगा, पहली जनगणना किसने करवाई थी? लॉर्ड मेयो ने करवाई थी। और नियमित जनगणना किसने कराई थी? लॉर्ड रिपन ने करवाई थी। अभी सब आने वाला है। तो हम बात कर रहे हैं 1870 के बारे में। कब के बारे में बात हो रही है? 1870। इस व्यक्ति विशेष ने सबसे पहले स्थानीय स्वशासन के लिए स्थानीय स्वशासन को वित्तीय अधिकार प्रदान किए थे। कौन सा अधिकार प्रदान किए? वित्तीय, पैसा रुपया दिया था भैया कि भैया जाओ अपना अपना विकास करवा लो अपने गांव में जाकर, ठीक। तो सबसे पहले स्थानीय स्वशासन के लिए वित्तीय अधिकार किसने प्रदान किया? लॉर्ड मेयो ने। शिक्षा, स्वास्थ्य, ग्रामीण विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य और ग्रामीण विकास के लिए वित्तीय ग्रामीण विकास के लिए वित्तीय प्रावधान जारी किए थे। ये जो क्षेत्र थे गांव में panchayati raj को दिया गया। इन्हें स्थानीय स्तर पर आर्थिक विकेंद्रीकरण का जनक कहा जाता है। आर्थिक विकेंद्रीकरण का जनक कहा जाता है। किसकी बात हो रही है? लॉर्ड मेयो की बात हो रही है। नोट कर लेंगे। तो बताइए सबसे पहले पैसा किसने दिया? अरे बोलो। फिर 10 साल बाद बात करते हैं, लॉर्ड रिपन की बात आती है। किसकी बात आती है? लॉर्ड रिपन की बात आती है। तो 1881-82 में, ये भी पूछता है एग्जाम में, लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन का विस्तार किया। स्थानीय स्वशासन का क्या क्या मुर्दो? विस्तार। विस्तार कैसे किया भैया? इसने जिला स्तर से ग्राम स्तर तक क्षेत्र का विस्तार किया। क्षेत्र का क्या किया? विस्तार किया। इसके अलावा इस व्यक्ति विशेष ने तालुका बोर्ड व तालुका परिषद की स्थापना की। तालुका समझ में आ रहा जी? जैसे वर्तमान में जनपद पढ़ते हैं ना, जनपद, उस समय तालुका बनाया। कई सारे गांव का समूह क्या कहलाया? तालुका। याद आ रहा है? सूर्यवंशम, डिप्टी कलेक्टर, ठीक है, हीरा गौरी। इसी कारण स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को कहा गया। स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। जब इन्होंने तालुका बोर्ड और तालुका परिषद का गठन किया गया तो इसी गठन के पश्चात इसे स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा गया। मैग्ना कार्टा कहा गया। क्या आप लोगों को मैग्ना कार्टा समझ में आ रहा है? मैग्ना कार्टा समझ में आता है जी सोनाली? स्वर्णिम क्षेत्र, स्वर्णिम मतलब सबसे अच्छा, उसके लिए हम लोग पढ़ के आ रहे हैं panchayati raj, तो panchayati raj के लिए सबसे अच्छा तालुका बोर्ड, तालुका परिषद का गठन, उसका मैग्ना कार्टा। मतलब जिस दिन तुम्हारा, जैसे कि 2025 में तुम्हारा या 2024 क्लास में तुम्हारा नौकरी लग गया, तो तुम्हारे लिए कहलाएगा 2024 में लिए मैग्ना कार्टा था, यही कहोगे ना? ठीक। विष्णु देव साय का सरकार मेरे लिए मैग्ना कार्टा था, सूर्य सर क्लास मेरे लिए मैग्ना कार्टा था, ऐसा टाइप का जो तुम्हारे लिए क्या हो जी? अच्छा, मैग्मा हो जाएगा, नहीं हुआ तो मैग्मा कार्टा हो जाएगा, कूद के उसी मर जाना। फिर बताना है स्थानीय स्वशासन को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? दो पार्ट में। गांव के स्तर पर panchayati raj, नगर के स्तर पर नगरीय निकाय। अब panchayati raj को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? तीन पर। पहला सबसे छोटी इकाई, उससे बड़ी, उसके बड़ी। याद रखिएगा जनपद अगर ऑप्शन में तो उसको जगह पर खंड लिखा रहेगा। क्या लिखा रहेगा? खंड। तो जनपद और खंड में कोई अंतर नहीं है। तहसील, विकास खंड, तालुका की मैं बात नहीं कर रहा हूं, मैं जनपद की बात कर रहा हूं, जो किससे मिलता जुलता है आपका? खंड से मिलता जुलता है। ठीक है। इनके सबके सरकारी अधिकारी अलग होते हैं और जो पंचायत के अधिकारी होते हैं वो अलग होते हैं। हम लोग पढ़ेंगे अभी मैं कल ही क्लास में आपको प्रशासन पढ़ाऊंगा ताकि जो मैं पढ़ाऊं वो समझ में आए। जैसे संचालक पंचायत किसे कहते हैं, ये वर्ड आता समझ में नहीं आता, संचालक पंचायत किसे कहते हैं, संचालक पंचायत का अध्यक्ष कौन है, ये ठीक है, पंचायत ऑफ डायरेक्टर, ठीक है। चलो तो हम लोग बात करेंगे, अब हम नगरीय निकाय के बारे में बात करते हैं। तो बताइए सबसे छोटी इकाई क्या होती है? नगर पंचायत। कितने से कितने वोटर होने चाहिए वहां पास?
5000 से 20,000,
5000 से 20। नगर पालिका में
20,000 से 1 लाख।
और 1 लाख से अधिक है तो कौन सा निगम? चलो इसके बाद हम लोग बात किए थे कुछ कुछ काल में कुछ कुछ गांव के प्रमुख का नाम दिया गया था। बताइए वैदिक काल में क्या बोला गया था? ग्रामीणी। बौद्ध काल में क्या बोला गया था? ग्राम योजक। कौन सा योजक? और उसके बाद मौर्य काल में क्या बोला गया? ग्रामिक। क्या बोला गया? मुगल काल में मुगदम। कलचुरी वंश में वर्तमान में बनेगा, ठीक है। अभी तो खैर बदलाव होने वाला था, सुनने में आया था कि जो सरपंच है ना उसका चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होने वाला है, ठीक है।
तो इसमें तो गड़बड़ है यार।
पंच लोग मिलकर सरपंच का चुनाव करेंगे। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? गड़बड़ क्या है यार?
तो क्या बोलते हैं, बहुत सारे पैसे दे दे रहे हैं क्या।
जनपद लोग, जनपद सदस्य मिलकर जनपद पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव करते हैं ना, जिला पंचायत के सदस्य मिलकर जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। उसी तरीके से बात आई थी बीच में कि गांव के पंच लोग ही मिलकर किसका चुनाव करेंगे? सरपंच। मतलब सरपंच का चुनाव जो प्रत्यक्ष होने वाला है उसे अप्रत्यक्ष रूप से करेंगे, मतलब जो जो इतना पैसा देगा वही सरपंच बनेगा, ऐसा टाइप का है। चलो हम बात करते हैं, आगे देखते हैं। अब बात करते हैं 1919 भारत शासन अधिनियम। 1900 लिखेंगे, ये तो हो गया 1881 82 और 70 की कहानी। अब हम बात करते हैं 1919 का भारत शासन अधिनियम। इस समय क्या हुआ इसके बारे में चलते हैं। भारत शासन अधिनियम 1919 और पंचायती राज में क्या इसमें हो रहा है?
सर 1900 से लेकर 1919।
अरे पागल, कहां से 1900 कौन बोल दिया? 1919 तो लिखा साफ साफ लिखना, इसको कोई बैठाया करो अपने बगल में।
नहीं नहीं सर।
भारत शासन अधिनियम 1919। अब देखो इसमें कहानी क्या है। अभी तक 1919 से पहले भारत में एक ही अधिकार था, एक ही शासन था आपका अंग्रेज का। किसका जी? अंग्रेज। एक शासन। अंग्रेज लोग ही चुनाव लड़ते हैं, अंग्रेज लोग ही मरते झड़ते हैं, अंग्रेज सब, बस हम लोग देखते रहते थे कि हाँ भैया ठीक है ठीक है। मतलब हम लोग को पेपर देने का अधिकार नहीं था, ना पढ़ने का अधिकार, कुछ नहीं था। हम लोग ना कलेक्टर बन सकते थे, ना मंत्री बन सकते थे, ना कुछ नहीं बन सकते। लेकिन 1919 के शासन अधिनियम के तहत अब भारत में लागू हुआ द्वैत शासन। कौन शासन लागू हो गया? द्वैत। इसको समझेंगे द्वैत शासन क्या है।
द्वैत शासन मतलब यह है कि दोहरी शासन। कौन शासन? दोहरी। मतलब स्थानीय निकाय के चुनाव में भारतीय भी भाग लेंगे। भारतीय क्या करेंगे जी? भाग लेंगे। जो भी एग्जाम होता है आईसीएस का, आज हम लोग वर्तमान में क्या बोल रहे हैं, यूपीएससी बोल रहे हैं ना, कलेक्टर उलेक्टर का जो भी चुनाव एग्जाम हो रहा है उसमें भी कौन भाग लेगा आपका? भारतीय। मतलब भारतीयों को चुनाव लड़ने का अधिकार मिल गया, भारतीयों को पेपर देने का अधिकार मिल गया, मतलब भारतीय कुछ भी बन सकते हैं। और जब ये हुआ तो जो भी भारतीय चुनाव जीतकर मंत्रिमंडल का गठन करते हैं, उन्हें panchayati raj या स्थानीय स्वशासन, या अभी वर्तमान में क्या बोल सकते हैं इसको, panchayati raj का अधिकार दिया गया, कहने का अर्थ यह है कि 1919 में जो भारतीय चुनाव लड़े थे और चुनाव जीत के मंत्रिमंडल में शामिल हुए थे, उनको बोला गया भैया एक काम कर तू, भैया तो अपने गांव तक जा और अपने गांव में ना इसका विस्तार कर। किसका? स्थानीय स्वशासन, panchayati raj का तो विस्तार कर। ठीक है, कौन सा अधिनियम के तहत ऐसा हमको अधिकार मिला है? 1919 के। और याद रखेंगे इस panchayati raj को आंशिक रूप से राज्य सूची का विषय बनाया गया। पूछेगा एग्जाम में राज्य सूची का विषय किस अधिनियम के तहत आंशिक रूप से बनाया गया? आंशिक मतलब होता है कम, आंशिक मतलब क्या होता है जी? कम। तो वो कौन सा अधिनियम होगा आपका? 1919 के अधिनियम। तो इतने सारी चीज panchayati raj के लिए लाया गया था 1919 के अधिनियम में। पहला चीज, भारत में द्वैत शासन लागू हुआ। दूसरा चीज, जो भारतीय चुनकर चुनकर वहां जीत के गए थे उनको panchayati raj का अधिकार दे दिया गया कि भैया तुम्हारे अधिकार में panchayati raj आएगा, तुम इसका विकास कीजिए। और इसी 1919 अधिनियम के तहत राज्य सूची का विषय माना गया आंशिक रूप से। आंशिक मतलब अभी आधा माना गया है, पूरा नहीं माना गया है। इसके बाद जब 1935 का अधिनियम आएगा उसमें राज्य सूची का विषय माना जाएगा किसको? panchayati raj को, पूर्ण रूप से। किस रूप से जी? पूर्ण रूप से। राज्य सूची, केंद्र सूची, समवर्ती सूची क्या है, इसको 2 मिनट में समझिए।
जिस भी नियम कानून में केवल केंद्र का हस्तक्षेप होगा, केंद्र का संरक्षण होगा, केंद्र का ही संरक्षण और संवर्धन होगा, वो केंद्र सूची का विषय है। कौन सा विषय है? जिसको केंद्रीय सेंट्रल गवर्नमेंट समझिए, ठीक है। जैसे रेलवे, जैसे किसकी बात करेंगे? रेलवे, ये किसका विषय है आपका? केंद्र। जिसमें राज्य का ही एकाधिकार होगा, ठीक है, राज्य का ही उसमें एकाधिकार है, उस प्रशासन केंद्र का कोई लेना देना नहीं रहेगा, वो क्या होगा? राज्य सूची का विषय। कौन सा विषय होगा भैया? राज्य सूची का विषय, ठीक है। जैसे पंचायती राज को किसका विषय बना दिया गया है? राज्य सूची का। राज्य का ही है, कोई दिक्कत नहीं, राज्य चाहे तो कोई भी बदलाव कर सकता है। जैसे पढ़ा है ना, 1000 वोटर होनी चाहिए तो ग्राम पंचायत कहलाएगा, राज्य चाहेगा 2000 वोटर कर देगा, क्या हो सकता। जैसे कि हमें बताया कि सरपंच का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होने वाला था, तो राज्य सरकार बदल भी सकती है। अभी प्रत्यक्ष हो रहा है ना, सरपंच का चुनाव प्रत्यक्ष हो रहा है, राज्य चाहे तो उसको अप्रत्यक्ष कर सकती है, उसमें केंद्र का कोई लेना देना नहीं है। जिसमें दोनों का ही क्या कहते हैं बराबर का अधिकार हो, राज्य का भी अधिकार हो, केंद्र का भी अधिकार हो, ऐसे सिचुएशन में देखते हैं हम लोग क्या बोलते हैं उसको? समवर्ती। क्या बोलते हैं जी? जैसे पीडीएस योजना, कौन सा योजना? पीडीएस योजना। पीडीएस समझ में आ रहा है जी? अभी पढ़ाया था आपको सोसाइटी वाला, इसको राज्य सरकार ही अकेले थोड़े कर रहा है, इसको केंद्र सरकार मिलकर करता है। केंद्र का 60 रहता है, राज्य का 40 रहता है, अलग अलग रहता है, ठीक, अलग अलग क्षेत्रों में। तो ये है आपका 1919 का पंचायती राज अधिनियम, भारत शासन अधिनियम। अब पंचायती राज का प्रावधान, किसका प्रावधान? पंचायती राज का प्रावधान, ठीक है, ठीक। अब लिखेंगे इसके बाद 1935 भारत शासन अधिनियम, 1935 भारत शासन अधिनियम, 1935 भारत शासन अधिनियम। इसमें लिखना panchayati raj को पूर्ण रूप से राज्य सूची का विषय बनाया गया। panchayati raj को पूर्ण रूप से राज्य सूची का विषय बनाया गया। अब देखिए भारत देश आजाद हो चुका है 1900 कब हुआ ये आजाद? 27 में हुआ है ना, पता ही नहीं पता, ठीक। 1927 में भारत देश आजाद हो चुका है। आजादी के समय अब हम बात करते हैं, संविधान का निर्माण हो रहा था 1946 से लेकर, ठीक है, 3 साल लग गए संविधान के निर्माण होने में। तो संविधान का जब निर्माण हो रहा था तब ये बात रखी गई थी कि क्या स्थानीय शासन को या पंचायती राज को संविधान का दर्जा दिया जाए कि ना दिया जाए।
एक चीज याद रखना, अगर संविधान का दर्जा किसी चीज को मिल जाता है मतलब वो कानून लागू होना होना अनिवार्य है। मतलब तुम्हारा FIR अगर पुलिस स्टेशन में लिख लिया गया तो उसका निराकरण करना अति आवश्यक हो जाता है, वो फाइल बन जाता है। इसलिए आसानी से FIR दर्ज नहीं करते, क्योंकि एक बार FIR लिखा, भले मोबाइल चोरी का हो, तुमको 10 बार बुलाएंगे, रे तेरे देखते हो यहाँ पर चोर पकड़ा है, 4 मोबाइल है, देख तेरे में से क्या है, सर इसमें से नहीं मेरा, ठीक है जा। ऐसा है, जब तक तेरा फाइल क्लोज नहीं हो जाएगा तब तक तुमको बुलाता रहे ये पुलिस वाले। तो यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं आपका संवैधानिक दर्जा दिया गया कि नहीं दिया गया। तो मैंने शुरू में बताया था कि भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक दर्जा देने से मना कर दिया था। क्यों? क्योंकि उस समय हम लोग इतने पढ़े लिखे नहीं थे कि स्थानीय स्वशासन को अच्छे से एक मतलब जमीन से उसको क्या कर सकते हैं, उसको उठा सकते हैं। अब गांव में यार बोलेंगे चुनाव लड़ो, चुनाव का प्रचार प्रसार करो, ये करो वो करो, पॉसिबल था क्या? नहीं था। अब भैया उस समय साक्षरता दर भी बहुत कम था, अरे था कि नहीं, ना के बराबर था ना जी साक्षरता दर। और गांव के लोग पहले क्या था, खेती किसानी करना है, उसके बाद क्या कहते हैं, जो खेती किसानी से पैसा मिलेगा उसी से हम लोग का जीवन पालन करना है। और जैसे ही खेती किसानी नहीं होगा तो कुछ और संसाधन का उपयोग करना है, ठीक। अब वो धीरे धीरे क्या होते गया है, बंद होते गया। अब पढ़ाई लिखाई इंसान कर लिया है, बहुत सारी चीज उनके अंडर में है। मैं तो भैया मैं यकीन नहीं करता, मेरे गांव में इतने लोग पढ़े लिखे हो गए हैं, उन लोग हर चीज अपने मोबाइल से देख लेते हैं। दुनिया भर का ऐप है, सरकार का सब वेबसाइट है, बिजली बिल इतना बढ़ के क्यों आया वो सब ऐप में पता चल जा रहा है। तुम्हारा खेत कहाँ पास है, कौन सा खसरा नंबर बता रहे, तेरा खेत बताता हूँ कहाँ पास है, ये सब उसी में बता रहे हैं। तेरा इंदिरा आवास में नाम आया कि नहीं आया उन्हीं को बता देंगे, गाँव के लोग बता देंगे। तेरे महतारी वंदन तेरे नाम आया कि नहीं आया उन्हीं को बता देंगे, सब बता रहे हैं, क्योंकि सबका ऐप के थ्रू सब हो जा रहा है, पढ़े लिखे हैं, ठीक। पहले नहीं थे, तो पहले संवैधानिक दर्जा नहीं दिया गया, और संवैधानिक दर्जा अगर उस समय दे दिया गया होता तो उसके दो एक प्रकरण होता, एक अच्छा होता एक बुरा होता। अच्छा ये होता कि या तो गांव का विकास उसी समय से हो जाता अगर वो अच्छे से लागू होता तो, या फिर क्या होता, गांव का विकास ही नहीं हो पाता, ठीक है, बिल्कुल तरीके से क्या हो जाता, फेल हो जाता। अब इसको कैसे समझोगे मैं बता रहा हूं। 1952 से लेकर 1991 तक गांव के विकास के लिए अलग अलग समितियों का अलग अलग कार्यक्रम को बनाया गया, लागू किया गया। लेकिन सोचिए, 50 से 90 तक 40 साल तक इसका असर बेअसर रहा, असफल रहा। क्या रहा ये? असफल। मतलब होता ना लागू करने से पहले एक काम करते हैं, आजमाते हैं। 40 साल तक हम लोग आजमा रहे थे, आजमाए रहे थे, कुछ कर नहीं रहे थे। फाइनली जब लगा यार कुछ नहीं होने वाला, इसे एक काम करते हैं, लागू कर देते हैं। जब लागू किया गया तो उसका असर ये हुआ कि अब आपका सफलता की ओर जा रहा है वो, ठीक है। इसीलिए कभी कभी सोचा मत किया करो कि करे कि ना करे, कर दिया करो। कभी कभी मन में होता ना कि ये काम करे कि ना करे, कुछ भी मन में आएगा, फ्यूचर में बहुत सारी चीजें आएंगी लाइफ में, तो मन में आएगा कि इसको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, करके देखते हैं, आधा करके देखते हैं। कभी आधा अधूरा मत किया करो। जब किसी जगह काम करते हो ना तो एकदम 100% कर दिया करो। ये तो पूरी तरीके से सफल होगा या तो पूरी तरीके से क्या होगा, असफल होगा, मर तो नहीं जाओगे, ठीक है ना। और मैं तो सिर्फ शुरू से चिल्लाते हुए आ रहा हूं, हर चीज पैसा कमाना नहीं होता, ठीक है। पैसे तो आना रहेगा तो आएगा, नहीं आना रहेगा तो नहीं आएगा। नौकरी हर चीज नहीं होती, ठीक है। अब देखो सरकार ने क्या किया था, कार्यक्रम को लागू करके देख रहे थे कि ये करते हैं वो करते हैं, सफल होगा कि नहीं होगा, वो सफल होगा कि नहीं सफल होगा, सब असफल हो गया। जब फाइनली 73वां और 74वां संविधान संशोधन करके संविधान के 243 अनुच्छेद में उसको डाला गया, संशोधित करके उसको डाला गया अनुच्छेद को, 15 उप अनुच्छेद जोड़े गए, तब जाकर वो पूरी तरीके से भारत देश में लागू हुआ। अब भारत देश में लागू होने के बाद वो देखो आज कैसे सफल है। आज सब राज्य में पंचायती राज है, कहीं त्रिस्तरीय है तो कहीं दो स्तरीय है, कहीं चार स्तर है। जहां जनसंख्या कम है वहां दो स्तर का है, जहां जनसंख्या ज्यादा है वहां चार स्तर का है। और 90% राज्यों में आपका त्रिस्तरीय पंचायती राज, जैसे छत्तीसगढ़ में ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत और कौन सा आपका जिला पंचायत। तो ये आपका लागू होने के बाद ही संभव हो पाया है। अब हम जब पढ़ेंगे धीरे धीरे तो समझ में आएगा कि इसकी मतलब भूमिका हमारे लिए क्या है। वही कहानी वंशानुगत नहीं है। कौन सी कहानी जी? वंशानु। पहले गांव का अमीर आदमी गांव का मुखिया कहलाता था, गांव को पैसा देने वाला आदमी गांव का मुखिया कहलाता था, साहूकार, ठीक है, आधा ब्याज पैसा चला रहा है और उस पैसे को उसके पूरे वंशज लोग कर रहे हैं, दे रहे हैं, चक्रवृद्धि ब्याज। कौन सा ब्याज? मतलब ब्याज के ऊपर ब्याज, पता ही नहीं पता जी, ठीक है। अब सोचो पहले जमाने में कितना खतरनाक चलता था। इसीलिए आप जो पढ़े हो ना, आपका आजीविका वगैरह, आजीविका से पढ़ के एक चीज आपको मिला होगा कि जितनी भी साहूकारिता थी, जमींदारी प्रथा थी, ये सब के सब धीरे धीरे क्या हो गए, बंद हो गए। समूह आ गया ना, क्या आ गया? समूह। पहले हर कोई 10% में पैसा दे रहा है, अब कोई आकर बोलेगा यार एक काम कर मेरे से 3% में ले ले पैसा, तो कोई इंसान नहीं लेगा इससे। फिर समाज भी आया, क्या आया बोलो? समाज। एक काम करना यार, तो गांव का घर का आदमी है, समाज का आदमी है, तो परसेंट ही मत दे।
समाज का आदमी है, गांव में रहता है समाज, ठीक है, पैसा रख ले तू, इस महीने इस साल के लास्ट में जमा कर देना, साल भर बाद जमा नहीं कर पाएगा तब देखेंगे परसेंट की बात। तो धीरे धीरे जो है ना ये साहूकारता, ये मजदूरी प्रथा, ये ऋण से आजादी, ब्याज प्रथा, ये सब पर क्या है, काबू लाया गया, काबू पाया गया। ठीक, तो अब हम लोग बात करने वाले हैं किसके बारे में, 1952 से लेकर आपका अंतिम दौर तक। कब तक? जब तक वो खत्म नहीं हो जाता, जब तक उसको संशोधन में संशोधित करके डाला नहीं जाता। ठीक है, तो सबसे पहले जो कार्यक्रम चालू किया गया था वो था पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय, और उसका नाम है सामुदायिक विकास कार्यक्रम। ये क्वेश्चन पूछेगा 1952। कब की बात हो रही है? ये लाया गया था 1952 में, और इस कार्यक्रम का जो उद्देश्य है उसका उद्देश्य था सामाजिक व आर्थिक विकास में जनता की भागीदारी सुनिश्चित करना। सामाजिक व आर्थिक विकास में जनता की भागीदारी सुनिश्चित करना। अब ये क्या हुआ, इसमें परिणाम क्या हुआ? परिणाम ये हुआ कि ये असफल हो गया। परिणाम क्या हुआ जी? ये असफल। असफलता का कारण क्या था? इस कार्यक्रम का जो मूल स्रोत था, जहां गांव तक पहुंचना था वो पहुंच ही नहीं पाया। गांव तक वो पहुंच नहीं पाया। कहां तक पहुंच पाया? स्थानीय स्तर तक पहुंच नहीं पाया। यह कार्यक्रम सरकारी अधिकारी तक ही सीमित रह गया। यह कार्यक्रम सरकारी अधिकारी तक ही सीमित रह गया। यह कार्यक्रम सरकारी अधिकारी तक ही क्या रह गया भैया? सीमित रह गया। जनता को इसका अधिकार नहीं मिला।
क्लियर है? अब हुआ क्या, देखो, अब 1956 में ये कार्यक्रम असफल क्यों हुआ, इसके जांच के लिए बलवंत राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया। बलवंत राय मेहता जो थे अध्यक्ष थे, कई लोगों की कमेटी थी, इसलिए इसका नाम रख दिया गया बलवंत राय मेहता समिति। ठीक है, 1956 में बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया। 1957 में इन्होंने सिफारिश दी। और 1958 में इसने अपनी रिपोर्ट पेश की और इस रिपोर्ट के तहत सबसे पहले तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था लागू करने की सिफारिश की। तीन स्तरीय panchayati raj व्यवस्था लागू करने की सिफारिश की। तीन स्तरीय panchayati raj व्यवस्था लागू करने की सिफारिश की। वही जिसको हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। गांव में कौन सा स्तर? ग्राम स्तर। जनपद को क्या बोला गया है? खंड स्तर। और जिला में कौन सा स्तर आपका? जिला स्तर। ग्राम स्तर, खंड स्तर और जिला स्तर। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसे बाकायदा लागू भी किया गया। 2 अक्टूबर 1959 को, 2 अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिले के बगदरी गांव में इसे लागू किया गया। ये गांव का नाम पूछता है जी, राजस्थान बगदरी गांव। अब परिणामतः ये हुआ कि ये भी क्या हो गया आपका? असफल।
बता रहे हैं। देखिए क्यों हुआ असफल, क्यों हुआ ये लागू क्यों नहीं हुआ? अभी हमारा देश इतना इतना आगे नहीं गया है, नहीं सोच पा रहा है कि हम लोग किसी को चुनकर वोट दें। आज भी सोचो, जाति पाति पे वोट डलती है नहीं डलती? अब पूरे गांव में 100 एग्जाम्पल, गांव में कितने लोग हैं? 100 लोग हैं। एक एग्जाम्पल, 20 ये समुदाय के हैं, 20 वो समुदाय के हैं, 5 समुदाय बढ़ गए हैं। और कोई एक इंसान को सरकार बोलती है कि तुम चुनो, पॉसिबल था? और ये सरकार वैसे ही कर रही थी कि यार चुनो, चुनकर तुम लोग किसी को अध्यक्ष बनाओ। तो फलाना जाति का बोलता है हमारा अध्यक्ष ये रहेगा, फलाना जाति का बोलता है हमारा अध्यक्ष ये रहेगा, पटेल बोलता है वो हमारा अध्यक्ष है, वो बोल रहा है वो हमारा जात का है, ठीक है। तो इसीलिए ये जाति प्रथा को लेकर क्या हो गया, पूरी तरीके से असफल हो गया। और आज भी गांव में 90% यही देखने को मिलता है। गांव में क्या यार, विधायक का चुनाव ले लो, लोकसभा का चुनाव ले लो, मतलब चुनाव का तो मेन मुद्दा जाति प्रथा ही है ना। अगर जाति प्रथा नहीं होता तो बीजेपी बेमेतरा में ईश्वर साहू को खड़ा क्यों करता? आप खुद सोचिए जरा। अगर जाति प्रथा नहीं होता तो बीजेपी ईश्वर साहू को बेमेतरा से खड़ा क्यों करता? उससे पहले कोई नहीं रहे होंगे क्या नेता? रहे होंगे, लेकिन वो मेन मुद्दा तो ईश्वर साहू था, किसको खड़ा करेंगे, साहू वोट मिलेगा, और जीता भी। नहीं जीता क्या? जहां देवांगा लोग ज्यादा है देवांग खड़ा करो, जहां साहू लोग खड़े हो जहां साहू लोग खड़ा करो, जहां एससी समुदाय के लोग ज्यादा है एससी खड़ा करो, जहां मुसलमान ज्यादा वहां मुसलमान खड़ा करो, ठीक है। ये वोट बैंक की नीति है। तो ये था आपका मेन कारण असफलता का। और सबके असफल होने के कारण कुछ ना कुछ यही रहा है। मैं क्या बता रहा हूं, केंद्र सरकार से जो पैसा आता है गांव तक पहुंचते पहुंचते उसका केवल कितना परसेंट बचता है? 10% बचता है। कितना परसेंट बचता है जी? 10। और लिखा रहता है स्वीकृत राशि 5 लाख रुपया। एक सड़ा सा वो रहेगा चबूतरा जिसका कोई दीवार नहीं रहता, और उसका कितना राशि रहेगा? 5 लाख रुपए। सामुदायिक स्वास्थ्य भवन, सामुदायिक फलाना भवन, ये भवन, ये भवन, रहता कि नहीं रहता? और पैसा अच्छा खासा लगा रहेगा, और केवल वो गणेश विराजमान के लिए, भगवान दुर्गा रखने के लिए ही काम आएगा, और कभी कुछ काम नहीं आता। कभी और कुछ काम आता है क्या? नहीं आता। बाकी गरवा लोग बैठे रहते हैं दिन रात, गरवा लोग का रहता है वो गौठान बना देते हैं, नहीं बोलते गौठान नहीं बोलते, कुछ और बोलते हैं, क्या बोलते हैं जहाँ गाय गरुआ को बैठा के रखते हैं, दहीहान। क्या बोलते हैं? दहीहान, दहीहान बना के रख देते हैं। गोबर जा लेके आ रे दहीहान जा, ऐसा वाला। तो ये कारण है 1952 का जो है ये खत्म हो गया आपका।